आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
देखिए बच्चों, क्वेश्चन में क्या बोला जा रहा है, एक दोलन करते हुए सरल लोलक के लिए निम्न में से कौन सा कथन सत्य है। अधिकतम विस्थापन अवस्था में स्थितिज ऊर्जा न्यूनतम है, अधिकतम विस्थापन अवस्था में स्थितिज ऊर्जा अधिकतम है, माध्य अवस्था में गतिज ऊर्जा न्यूनतम है, माध्य अवस्था में स्थितिज ऊर्जा अधिकतम है। देखिए इसको समझने के लिए ना सरल लोलक क्या होता है ना, ये समझना पड़ेगा। देखिए सरल लोलक में क्या होता है, कोई एक मान लो ये स्थिर कोई सतह है, ठीक है, यहाँ पर क्या है, एक स्थिर सतह है, इससे हमने एक रस्सी को बाँध दिया, ठीक है, ये क्या है, ये डोरी है। अब ये डोरी का गुण ऐसा है कि ये बहुत आ, हल्की है, है ना, और अवितान्य है, मतलब इसको आप स्ट्रेच नहीं कर सकते बल लगा के ये खींच के, ठीक है। अब इस रस्सी से देखिए एक बहुत ही मतलब द्रव्यमान रहित बोल सकते हैं इसको, ठीक है, या बहुत ही नेग्लिजिबल द्रव्यमान का एक क्या है, एक गोला है, ठीक है, इसको हम लोग बॉब बोलते हैं, ठीक है, बॉब। तो ये जो गोला है, ठीक है, तो ये क्या करता है, ये ना ऐसे ऐसे, ठीक है, ये क्या करता है, आवर्ती गति करता है, जिसी को दोलन गति बोलते हैं, ठीक है, दोलन गति। दोलन गति में क्या होता है बच्चों कि जो वस्तु होता है ना, कोई इसकी एक फिक्स स्थिति होती है ना, जैसे यहाँ पर ये इसकी फिक्स स्थिति है, ठीक है, इसको मैं नाम दे देता हूँ ए, ठीक है, तो ए को हम लोग बोलते हैं माध्य स्थिति। तो ये इसी स्थिति के आगे पीछे ना ये बार बार क्या कर रहा है, आवर्ती रूप से गति करते रहता है। जैसे मान लो ये ए बिंदु से ये इस ओर गति किया, ठीक है, यहाँ पर इसका अधिकतम विस्थापन प्राप्त हुआ, इसको मैं बिंदु बी नाम दे देता हूँ। अब ये फिर माध्य स्थिति की ओर आएगी, फिर ये देखिए अब विपरीत दिशा में, ये मान लो सी बिंदु यहाँ पर अधिकतम विस्थापन हुआ और फिर माध्य स्थिति में आएगी, तो इसको बोलेंगे एक आवर्त गति। अब इसी गति को बार बार ये करते रहेगा। तो ये वस्तु का जो टेंडेंसी होता है ना, हमेशा क्या होती है, माध्य स्थिति की ओर आने की होती है, क्योंकि माध्य स्थिति क्या है, संतुलन की स्थिति यहाँ पर, ठीक है। तो अगर हम लोग देखें तो माध्य स्थिति अगर इस वस्तु में देखें तो दो ऊर्जा हो जाएगी, स्थितिज ऊर्जा, ठीक है, तो स्थितिज ऊर्जा, ठीक है, तो स्थितिज ऊर्जा हमको सबसे कम कहाँ पर मिलेगी, स्थितिज ऊर्जा जो होगी है ना, कम स्थितिज ऊर्जा या न्यूनतम बोल सकते हैं, ठीक है, स्थितिज ऊर्जा जो होगी न्यूनतम कहाँ पर मिलेगा, न्यूनतम जो है माध्य स्थिति पर मिलेगी, क्योंकि स्थितिज ऊर्जा क्या होती है? स्थिति स्थिति कारण किसी वस्तु में जो ऊर्जा होती है उसको स्थितिज ऊर्जा बोलते हैं, ठीक है। तो वस्तु जैसे गति कर रहा है तो ये जो बी और सी इसका अधिकतम ऊंचाई है, तो यहाँ पर हमारा स्थितिज ऊर्जा क्या होगा? अधिकतम होगी। तो यहाँ पर जो न्यूनतम स्थितिज ऊर्जा है वो बिंदु ए पर होगी, ठीक है। और अधिकतम कहाँ पर मिलेगा हमको? अधिकतम जो स्थितिज ऊर्जा है, ठीक है, हमको अधिकतम स्थितिज ऊर्जा है चरम बिंदु पर मिलेगी, ठीक है। इसको चरम बिंदु नाम देते हैं हम लोग। तो ये चरम बिंदु क्या है हमारा? बिंदु बी और बिंदु सी, ठीक है। यहाँ पर स्थितिज ऊर्जा हमको अधिकतम मिलेगी। अब जैसे हम लोग गतिज ऊर्जा की बात करते हैं, देखिए इसमें गतिज ऊर्जा भी है ना, ये दोलन गति कर रही है। अब गतिज ऊर्जा क्या होती है, देखिए ये जब चरम बिंदु पर होती है ना तो यहाँ पर उसका वेग जीरो हो जाता है, फिर इसके बाद ये विपरीत दिशा में गति करने लगता है ना, तो चरम बिंदु पर इसकी गतिज ऊर्जा क्या होगी? निम्नतम होगी, ठीक है। तो गतिज ऊर्जा जो न्यूनतम कहाँ पर होगी? न्यूनतम जो है ना, तम जो होगा चरम बिंदु पर होगा, ठीक है, जस्ट उल्टा होगा। तो चरम बिंदु हमारा क्या है? बिंदु बी व सी, ठीक है। और अधिकतम हमको कहाँ पर मिलेगा? अधिकतम जो होता है ना माध्य स्थिति पर मिलेगा, मतलब बिंदु ए पर। तो ये हमारी स्थिति इसमें प्राप्त होती है। तो चलिए ऑप्शन में देखते जाते हैं। ऑप्शन बोला है अधिकतम विस्थापन अवस्था में स्थितिज ऊर्जा न्यूनतम है, बोल दिया ना, अधिकतम विस्थापन हमारा बी और सी पर हो रहा है तो यहाँ स्थिति ऊर्जा तो अधिकतम होगी, ऑप्शन ए गलत हो गया। बी बोला है अधिकतम विस्थापन अवस्था में स्थिति ऊर्जा अधिकतम, ऑप्शन बी हमारा सही है, ठीक है। सी है माध्य अवस्था में गतिज ऊर्जा न्यूनतम है, ये गलत हो गई, ठीक है। डी है माध्य अवस्था में स्थितिज ऊर्जा अधिकतम है, ये गलत हो गई, ठीक है। तो ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।